Hey folks, welcome back to our channel. तो पिछले वीडियो में हमने जावास्क्रिप्ट के बारे में पढ़ लिया, जितना हमारा जावास्क्रिप्ट हमारे MERN के स्टैक टेक स्टैक के लिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना हम जावास्क्रिप्ट पिछले वीडियो में कवर कर चुके हैं। ओके, तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं Node.js। तो आगे का कुछ वीडियो जो होगा वो टोटली Node.js पे बेस होगा। मैं Node.js और Express.js पूरा पढ़ाने वाला हूँ, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपको नहीं आता कुछ भी इसके बारे में तो कोई बात नहीं, आपको जावास्क्रिप्ट आना चाहिए क्योंकि उसके हम फंक्शंस यूज़ करेंगे, एरो फंक्शंस यूज़ करेंगे और उसके बहुत सारे और चीज़ें यूज़ करेंगे जो मैंने पिछली वीडियो में पढ़ा के रखा हुआ है। ठीक है, तो उसको जाके ज़रूर देख लो। तो हम Node.js को स्टार्ट करते हैं। तो Node.js start करने से पहले आप मेक श्योर कर लो कि आपने डाउनलोड करके रखा। क्रोम में आओ, अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है, वैसे मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था कैसे इंस्टॉल करते हैं, तो भी मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। आप Node.js dot O R G में जाओ वेबसाइट पे, यहाँ पर जो करंट वर्जन है, लेटेस्ट फीचर को मत करना, करंट वर्जन को मत करना, आप जो रिकमेंडेड फॉर मोस्ट यूजर है इसको करना। ठीक है, इसमें कई सारे चीज़ें, ये एकदम नया वर्जन है तो इसमें कई सारे फ्लॉ भी हो सकते हैं, इसलिए आप इसको यूज़ करना। तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक ये डाउनलोड हो जाएगा। ओके, तो आप इसको डाउनलोड कर लेना, मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं इसको यहाँ से भी कट करता हूँ। और आपने डाउनलोड कर लिया अभी तक। ओके, तो आपको चेक करना है कि डाउनलोड है कि नहीं, तो आप अपना टर्मिनल खोलो, सिंपल सी एम डी खोलो अपना, और यहाँ पे लिखो नोड डैश वी. ठीक है, अगर ये लिखने पे आपका वर्जन आता है, जो भी आपका लेटेस्ट वर्जन होगा या फिर जो भी आपका उसमें लेटेस्ट वर्जन होगा वो यहाँ पर शो होगा। ठीक है, आप ये मेरे वर्जन से मैच मत करना कि मेरा कुछ और आ रहा है, आपका कुछ और आ रहा है, क्या पता ये कल अपडेट हो जाए, तो इसका कुछ पता नहीं होता। ओके, तो हम अपने कोड एडिटर में लिखने से पहले हम नोड अपने टर्मिनल में हम चला के देखते हैं। सब मैं यहाँ लिखता हूँ नोड। ओके, मैंने नोड पे करके एंटर किया, तो हम अपने हम नोड Environment में आ चुके हैं। ठीक है, अब हम एक रेपल मोड में आ चुके हैं। रेपल क्या होता है? आर स्टैंड फॉर, देखो आर रेपल का स्पेलिंग क्या है, आर ई पी एल। तो रेपल होता क्या है? R stand for read, E for evaluate और print, P for print, L for loop. ठीक है, अब हम ये रिपल मोड में अपने आ गए, ये सब चीज़ें हम कर सकते हैं। सपोज मैं यहाँ लिखता हूँ टू प्लस टू, देखिए फोर आ गया हमारे पास। मतलब हम एक नोड का यूज़ करके हम सर्वर साइड पे हम अपने जावास्क्रिप्ट को ही परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, और, और क्या, सपोज मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, console dot log hello hello world, देखिए हेलो वर्ल्ड लिख के आ गया। ठीक है, सिमिलरली हम ऐसे कई चीज़ें कर सकते हैं। देखो जैसे हम, आपने अगर मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो हम जावास्क्रिप्ट को ऑब्जेक्ट को अगर हमें जानना हो कितने ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जो उसके डॉम होता है उसमें कितने ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उसके लिए हम विंडो का यूज़ करते हैं, विंडो लिख के हम एंटर करते हैं। सिमिलरली Node.js में हम प्रोसेस करते हैं, अगर हमें जानना है क्या क्या यूज होता है हम प्रोसेस करते हैं। तो मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करता हूँ प्रोसेस को, ये सिमिलरली जैसे इसमें विंडोज़ होता है, इसमें प्रोसेस होता है। एंटर किया, देखिए ये सारे कई सारे ऑब्जेक्ट्स आ गए हमारे पास। ये सारे मेथड्स हम यूज़ कर सकते हैं अपने नोड के अंदर, ठीक है। तो क्या आपको ऐसा पढ़ने की ज़रूरत है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों पढ़ने की ज़रूरत है? मैं आपको जितना भी यूज़ होगा मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा। देखिए हमारा वी एट इंजन का वर्जन भी आ गया, कि क्या है हमारा नोड का वर्जन आ गया, ठीक है। ये सब प्रोसेस के अंदर आ गया, हम ये सब यूज़ कर सकते हैं। कई सारी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें जितने भी यहाँ पर यूज़ हो रही है आपको सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो जो यूज़ होगा मैं आपको बताऊंगा हर चीज़। देखिए एग्जिट, अगर आपको इससे एग्जिट करना है तो आप एग्जिट फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। इससे कई सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं इसमें, ओके। तो इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे कब, ठीक है, जब हम अपने एप्लीकेशन को बनाना स्टार्ट करेंगे, जो कि होगा हमारा सोशल नेटवर्किंग साइट, जो कि बहुत ही बड़ा एप्लीकेशन होने वाला, हर चीज़ उसमें कवर होगा। तो उसमें हम हर एक फंक्शन को, हर एक मेथड्स को देखेंगे कि हम इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो इसके बारे में हम और डिटेल में पढ़ेंगे उसमें। तो अगर हमें इससे एग्जिट करना है तो हम क्या लिखेंगे, जैसे हमने देखा था एग्जिट मेथड, तो लिखेंगे प्रोसेस डॉट एग्जिट। देखिए हम बाहर आ गए इससे। हम कंट्रोल सी करके बाहर आ सकते हैं क्योंकि हम टर्मिनल के अंदर हैं, पर अगर हम कोड एडिटर के अंदर होंगे तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ। तो मैं आ गया अपने इसके अंदर। तो मैं भी अब हम नोड के हेल्प करके अब हम नोड Environment में अपना कोड करेंगे। तो इसको मैं index dot H T M L इसको मैं हटा देता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ, सिर्फ डिलीट करके मैं इसको परमानेंटली डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब हमारे पास केवल जावास्क्रिप्ट है। तो सपोज मैं यहाँ लिखता हूँ console dot log getting getting started with Node.js, इसको मैंने किया, ठीक है। अब आप टर्मिनल में लिख सकते हो, आप टर्मिनल यहाँ से भी खोल सकते हो, यहाँ पर लिख के न्यू टर्मिनल पे क्लिक करके यहाँ पर आप टर्मिनल को ओपन कर सकते हो अपने VS Code में, ठीक है। लेकिन मैं इसको प्रेफर नहीं करता हूँ ज़्यादा, क्योंकि मैं एक्सटर्नल टर्मिनल को ज़्यादा यूज़ करता हूँ ताकि थोड़ा आसानी हो जाता है मेरे लिए। तो मैं अब आता हूँ अपने इसके अंदर। तो मैं यहाँ राइट क्लिक करके देखो, आप यहाँ पर अपना CMD भी खोल सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पर आकर के यहाँ पर आप CMD type करके अपना CMD खोल सकते हो और आप CMD में टाइप काम कर सकते हो। पर मैं हाइपर टर्मिनल यूज़ करता हूँ। अगर आपके पास हाइपर टर्मिनल नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आपको ज़रूरत नहीं है आपको इसको यूज़ करने का, ठीक है। आप नॉर्मल अपने टर्मिनल में यूज़ कर सकते हो। मैं क्यों यूज़ करता हूँ, क्योंकि मैंने डाउनलोड कर लिया है, काफ़ी मेहनत से किया है इसको डाउनलोड मैंने, क्योंकि बहुत एरर आ रहा था जब मैंने इसको डाउनलोड किया था बहुत ही स्टार्टिंग में, तो मैं इसको यूज़ करता हूँ बस, और कोई और रीज़न नहीं है, ठीक है। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको साइड में कर देता हूँ और मैं यहाँ पर अगर मुझको ये रन करना है अपने इस साइट को, तो मैं यहाँ नोड का यूज़ करके मैं कर सकता हूँ node index dot J S, ठीक है। तो अब हमारा जो कोड होगा, अब मैं अपने उसके अंदर हूँ, पता चल जाएगा एक सेकेंड।
ठीक है, ठीक है। अगर मैं इसको एंटर करूँगा ना तो हमारा जो कोड होगा, मैंने एंटर किया, देखिए ये प्रिंट हो गया, console dot log getting started with node dot J S, ये हमारे पास प्रिंट होके आ गया। तो ये रन किसमें हुआ, ये हमारा एक नोड Environment में रन हुआ। सपोज मैं एक यहाँ पर फंक्शन बनाता हूँ, कोई मैं एक एरो फंक्शन बनाता हूँ सम नाम का, इसमें मैं दो वेरिएबल पास करता हूँ। क्या कर दूँ, इसमें मैं पास करता हूँ num one comma num two, या फिर ए कॉमा बी करता हूँ अभी के लिए, ए कॉमा बी। लेकिन आपको मैंने एक बात बताया था कि कभी भी वेरिएबल का नाम लिखो तो उसकी कुछ मीनिंग होनी चाहिए, कोई भी रैंडम वेरिएबल आप नहीं लिख सकते हो, ये, ये गुड प्रोग्रामर की निशानी नहीं है। पर फिर भी मैं अभी लिख रहा हूँ क्योंकि जब मैं अपना एप्लीकेशन बनाना स्टार्ट करूँगा तो मैं हर चीज़ वैलिड करूँगा। तो अभी हम सिर्फ लर्न कर रहे हैं चीज़ों को, अभी हम कुछ बना नहीं रहे हैं, ठीक है। मैंने बना दिया, तो अभी मैं इसको हटा देता हूँ एरो फंक्शन, क्योंकि सॉरी एरो फंक्शन कह रहा हूँ। फिर मैं यहाँ पर ए प्लस बी को मैं करता हूँ रिटर्न, ठीक है। अगर कोई सिंगल स्टेटमेंट होता है, आपको पता है एरो फंक्शन में, तो हमें रिटर्न करने की जरूरत नहीं होती है, जबकि जो ओल्ड स्कूल वे है फंक्शन लिखने का, उसमें हमें रिटर्न करने की जरूरत होती है, पर इसमें नहीं है। तो सपोज मैं एक और बनाता हूँ, एक वेरिएबल में मैं इसकी वैल्यू को स्टोर करता हूँ, total is equal to sum, इसमें मैं पास करता हूँ सपोज three hundred plus sorry three hundred A की वैल्यू और ट्वेल्व बी की वैल्यू, ठीक है। अब मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ अपने टोटल को, किया, वापस मैं यहाँ पे लिखा node index dot J S, enter किया 312, ठीक है। ये हमारा टोटल यहाँ पर आ गया। तो एक बात अगर आप यहाँ पर देख रहे होगे कि हम यहाँ पर नोड लिख के इंडेक्स डॉट जे एस लिख रहे हैं या फिर ऐसा हम काम कर रहे हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हम अगर हर एक कोड को अपने स्क्रैच से लिखेंगे तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा ये हार्ड हो जाएगा कि हर एक कोड को लिखना, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक NPM package का यूज़ करते हैं, NPM package का, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। NPM package के बारे में अभी बता देता हूँ मैं। NPM package का यूज़ करते हैं। तो NPM क्या होता है, कुछ डेवलपर्स ने एक NPM एक मॉडल की तरह है जहाँ पर डेवलपर्स ने अपना कोड को पहले से डाल के रखा है, तो उसको हम डायरेक्टली इंपोर्ट करके यूज़ कर सकते हैं। वो हम सब कैसे करेंगे ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो अभी के लिए मैं इसको क्लियर कर देता हूँ अपने टर्मिनल को। तो अभी के लिए इसको यहीं बंद करते हैं। मैं हर एक वीडियो को शॉर्ट रखना चाहता हूँ, एक टॉपिक एक वीडियो में, ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो, ठीक है। आप हर एक कॉन्सेप्ट को एकदम आसानी से समझ सको। तो आज इसको यहीं बंद करते हैं और अब नेक्स्ट वीडियो में वापस हम स्टार्ट करेंगे, NPM को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। So thank you so much, I hope आपको पसंद आया हो। आप अपने नोड को इंस्टॉल करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much.